जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे और अपनी तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप Rpf को किस प्रकार से ज्वाइन कर सकते हैं, इसके फिजिकल की तैयारी किस प्रकार से करनी है, फिजिकल में क्या-क्या इवेंट आपके होते हैं और मेडिकल में आपके क्या-क्या होते हैं और इसका जो एग्ज़ाम होता है उसमें क्या किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कौन-कौन से सब्जेक्ट पूछे जाते हैं, कितने नंबर का इसका एग्ज़ाम होता है और कितना टाइम आपको एग्ज़ाम में दिया जाता है, फिजिकल में कौन-कौन से इवेंट होते हैं और किस इवेंट में क्या-क्या चीज़ आपकी होती है, इन सभी बातों का हम इस वीडियो में विस्तार से जानेंगे। जब भी नोटिफिकेशन आता है इसका तो हमेशा railway की वेबसाइट पे इसका नोटिफिकेशन आता है। आप जो भी फेक नोटिफिकेशन आते हैं उनसे सावधान रहे, क्योंकि अभी भी दिखा रहा है कि Rpf की Vacancy आ चुकी है, उसका फार्म लग रहा है, लेकिन अभी तक ऐसा कोई भी नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है जिसमें Rpf की Vacancy के बारे में रिक्रूटमेंट को मांगा गया हो। इसलिए आप ऐसी चीज़ों से सावधान रहे। आपका मेन फोकस होना चाहिए अपनी तैयारी पे। आप अच्छे से अपनी तैयारी करती रहिए, आप टेस्ट की तैयारी अच्छे से कर लीजिए, फिजिकली रूप से भी अच्छे से तैयार रहिए और मेडिकली रूप से भी फिट रहिए। आपके सिलेक्शन को कोई भी नहीं रोक सकता। अब हम इसके प्रोसेस के बारे में बात करते हैं विस्तार से। तो सबसे पहले इसका सीबीटी एग्ज़ाम होता है। एग्ज़ाम में क्या-क्या होता है? एग्ज़ाम में आपके 120 क्वेश्चन आते हैं, जिसमें आपका 35 नंबर का रीजनिंग होता है, 35 नंबर का मैथमेटिक होता है और 50 नंबर का आपका जी के जी एस और साइंस के भी क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं। इस प्रकार आपका 120 नंबर का नंबर का ये आपका एग्ज़ाम होता है और इसमें जो आपको टाइम मिलता है वो 90 मिनट का टाइम दिया जाता है और आपका जो एग्ज़ाम होता है इसमें ऑनलाइन एग्ज़ाम होता है। और अगर इसमें माइनस मार्किंग की बात करें तो 1/3 railway के सभी एग्ज़ामों में 1/3 की माइनस मार्किंग होती है। तो इस प्रकार आपको एग्ज़ाम की syllabus को ध्यान में रखते हुए और इसके syllabus का विस्तार में मैं एक वीडियो लाऊंगा जिसमें पूरा syllabus कि आपके मैथ में कौन-कौन से टॉपिक हैं और रीजनिंग में आपके कौन-कौन से टॉपिक आते हैं और जीके जीएस और करंट अफेयर और आपके जो साइंस है उनके कौन-कौन से टॉपिक है, इसका एक विस्तार से मैं एक वीडियो बना दूंगा जिसे आप देख लेना और उस हिसाब से अपनी तैयारी करते रहें। एग्ज़ाम के 2 से 3 महीने बाद आपका रिजल्ट आता है, जिसमें आपकी फर्स्ट कट ऑफ physical के लिए क्वालिफाई किए गए कैंडिडेटों को बुलाया जाता है, जिसमें vacancy जितनी vacancy होती है उससे 15 गुना कैंडिडेटों को आपको फिजिकल के लिए बुलाया जाता है। तो फिजिकल में आपका मेल कैंडिडेट के लिए कांस्टेबल की अगर हम बात करें तो आपकी 1600 मीटर की running होती है, जिसमें आपको 5 मिनट और 45 सेकंड का समय दिया जाता है और आपका इसमें 4 फीट का हाई जंप और 14 फीट का लॉन्ग जंप, जिसमें दो दो चांस आपको दिए जाते हैं। इसके साथ ही आपके चेस्ट का, हाइट का और वेट, ये सभी आपके मेजरमेंट होते हैं और फिजिकल का कोई भी नंबर नहीं होता है। आपका सिलेक्शन केवल और केवल एग्ज़ाम के आधार पर होता है। फिजिकल को आपको सिर्फ पास करना रहता है। फीमेल कैंडिडेट कांस्टेबल की अगर हम बात करें तो इसमें आपको हज़ार मीटर की रनिंग होती है और आपका तीन फीट का हाई जंप होता है और नौ फीट का आपका इसमें लॉन्ग लॉन्ग जंप होता है, जिसमें दो दो चांस आपको दिए जाते हैं। और इसमें मेल फीमेल कैंडिडेट के लिए भी फिजिकल के कोई नंबर नहीं जुड़ते, इसको केवल पास करना रहता है। फिजिकल होने के बाद एक से दो महीने बाद आपकी फाइनल कट ऑफ आती है, जिसमें सिलेक्टेड कैंडिडेटों को मेडिकल के लिए बुलाया जाता है। मेडिकल के साथ में ही आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है और अगले दिन आपका मेडिकल होता है। मेडिकल में आपका, अब मेडिकल में जो विस्तार से इसका एक सेपरेट वीडियो में बना दूंगा कि आपका किस प्रकार से पूरा प्रोसेस, कौन-कौन से आपके पार्ट्स जो चेक किए जाते हैं। इसमें आपके मेन रूप से आँख, नाक, आपका blood, blood test, urine test, x-ray और ये सभी टेस्ट आपके होते हैं। और मेडिकल में फिट होने के बाद आपकी फाइनल मेरिट या ज्वाइनिंग लेटर आपका आता है, उसके बाद आपको ट्रेनिंग के लिए बुलाया जाता है। आप सभी इस दुविधा में ना रहें कि vacancy कब आएगी। अभी 2018 में vacancy Rpf का notification निकला था, उसके बाद पाँच साल हो गए, अभी तक कोई notification नहीं निकला है। इसलिए जल्द ही 2024 में आपको Rpf की vacancy देखने को मिलेगी, जिसमें अच्छे खासे पदों पर इसकी भर्ती की जाएगी, जिसमें Rpf constable और si के लिए डायरेक्ट भर्ती होगी। तो आप बिल्कुल भी बेफिक्र होकर अपनी तैयारी करते रहिए, किसी भी अफवाहों में ना पड़ें और किसी भी गलत वेबसाइट पे या गलत notification में फार्म अप्लाई ना करें या ऐसी चीज़ों पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं दें। जब भी vacancy आएगी आपको सरकारी वेबसाइट पर ही इसका notification देखने को मिलेगा और आपका फोकस और केवल और केवल आपकी तैयारी पे होना चाहिए। आप अच्छे से तैयारी कीजिए, आपके सिलेक्शन को कोई भी नहीं रोक सकता। आपको किसी भी टॉपिक या किसी भी Rpf की vacancy से रिलेटेड या और भी किसी डिफेंस से रिलेटेड जानकारी अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट में बताएं कि सर इस टॉपिक पे वीडियो लेके आए। मेरे से जो भी आपकी सहायता हो पाएगी आपके सिलेक्शन के अंदर वो मैं करूँगा। जय हिंद दोस्तों।